Hello friends, how are you? I hope you are all well. मैं रामकुमार भारती, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज का जो टॉपिक है हमारा वो है visual pathway के बारे में। यह visual pathway काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेडिकल लाइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए बिना किसी देर किए हम अपना ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो let's start our topic now, visual pathway. तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि visual pathway, विजुअल मतलब विजन, दृष्टि मतलब देखने का काम, और पाथवे मतलब रास्ता, मतलब वैसा रास्ता जो क्या करता है, देखने के लिए इस्तेमाल होता है, उसे हम visual pathway कहते हैं। तो जो रोशनी होती है, जो लाइट होती है, वो हमारे आँखों से टकरा करके कहाँ जाता है, पीपल्स के थ्रू retina पर पड़ता है, और फिर वो लाइट retina के थ्रू क्या होता है, visual pathway क्रॉस करते हुए optic nerve, फिर optic nerve के थ्रू जाएगा वो ऑप्टिक कैज्मा में, जो क्रॉस सेक्शंस बना हुआ है, जैसा कि इमेज में आपको दिख रहा होगा। उसके बाद वहाँ से जाएगा वो ऑप्टिक ट्रैक, वो लाइट लेकर के फिर लैटरल जेनिकुलेट बॉडी में जाएगा, फिर वहाँ से ऑप्टिक रेडिएशंस, और ये रेडिएशंस के थ्रू कहाँ जाएगा, प्राइमरी visual cortex में। तब जा कर के ब्रेन में इमेज बनेगी, तब किसी को हम देख पाएंगे या उसे दिखाई दे पाएगी। तो अब एक एक करके एक एक पार्ट के बारे में हम कुछ डिस्कस कर लेते हैं विथ डिफिनेशंस। तो इस स्लाइड्स में देखिएगा फ्रेंड्स, visual pathway का एक प्रॉपर डिफिनेशंस कि visual pathway क्या होता है, उसका प्रॉपर डिफिनेशन देखिए कि visual pathway is also known as optical pathway. It is the nervous pathway that transmit impulses from retina to visual centre in the cerebral cortex. मतलब visual pathway को हम लोग ऑप्टिक पाथवे के नाम से जानते हैं। ऑप्टिक मतलब देखना, पाथवे मतलब रास्ता, उसके नाम से जानते हैं। And it is the nervous pathway. यह एक जो है वो क्या होता है, नर्वस पाथवे होता है, नर्व्स के थ्रू कंट्रोल होने वाला पाथवे होता है। यहाँ पर होता क्या है कि that transmit impulses from the retina to visual centre in cerebral cortex. कहने का मतलब कि यह नर्वस पाथवे होने के कारण लाइट वेव को retina से सेरेब्रल कॉर्टेक्स में विजुअल सेंटर तक पहुंचाता है, जिसके कारण हमें कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी वस्तु दिखाई देती है। Then अब हम बात करेंगे components of visual pathway. Visual pathway बनने के लिए कौन-कौन सा कंपोनेंट रिस्पॉन्सिबल होता है। तो इसके कुछ पार्ट्स होते हैं, जैसे इमेज में भी आपको दिख रहा होगा कि इसके कुछ पार्ट है, जैसे optic nerve, optic chiasma, optic tract, lateral geniculate bodies and optic radiation and lastly visual cortex. Then इस स्लाइड्स में हम बात करेंगे second component of visual pathway. Retina के बाद यह दूसरा कंपोनेंट है visual pathway का, जिसे हम optic nerve कहते हैं। अब यह optic nerve के बारे में कुछ पॉइंट हम देख लें तो इसमें फर्स्ट पॉइंट देखिए कि it is second cranial nerve. या जो optic nerve होता है वो दूसरा क्रेनियल नर्व होता है। And It is extended optic disc to optic chiasma. यह जो optic nerve होता है वो आपका फैला होता है ऑप्टिक डिस्क से ऑप्टिक कैज्मा के बीच में। And its third point is कि its length is 47 to 15 M M. Optic nerve की जो लेंथ होती है वो सैंतालीस से 50 एम एम के बीच में होती है अप्रॉक्स। Then last point देखिए कि its formations of axons of ganglion cells of retina. यह optic nerve का जो निर्माण होता है, फॉर्मेशंस होता है, वह retina में कुछ सेल्स प्रेजेंट होते हैं जैसे गैंग्लियन सेल्स, उसके एक्सोन से मिलकर के बना होता है। Then इसी में हम देखेंगे कि parts of optic nerve, optic nerves के भी कुछ पार्ट्स होते हैं, उसके बारे में एक नज़र देख लेते हैं। तो पार्ट्स ऑफ optic nerve में जो पहला होता है वो है इंट्रा ऑर्बिटल पार्ट, फिर दूसरा जो है वो इंट्रा ओकुलर पार्ट, और तीसरा जो है इंट्रा कैनिकुलर पार्ट, और चौथा जो है वो आपका इंट्रा क्रेनियल पार्ट। यह चार पार्ट में optic nerve बटा होता है। एक ऑर्बिट में प्रेजेंट रहता है, एक ओकुलर सरफेस पे प्रेजेंट रहता है, एक कैनालिकुलर पार्ट में प्रेजेंट रहता है, एक इंट्रा क्रेनियल पार्ट में प्रेजेंट रहता है। Then अब हम बात करेंगे visual pathway में optic nerve के बाद जो आता है ऑप्टिक कैज्मा। तो ऑप्टिक कैज्मा के बारे में हम कुछ पढ़ लेते हैं। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट देखिए कि it is flatten structure. यह ऑप्टिक कैज्मा जो होता है वो फ्लैटन संरचना से मिलकर बना होता है। And it is twelve M M horizontally and eight M M anterior posteriorly. इसका जो लेंथ होता है वो हॉरिजेंटल रूप से बारह एम एम होता है और एंटेरियर पोस्टीरियरली मतलब पीछे आगे से पीछे की तरफ जो उसकी लेंथ होती है वो आठ एम एम की होती है। And lie over the tuberculum and diaphragm sellae, मतलब यह डायाफ्राम सिल्ली और ट्यूबरक्यूलम के ऊपर प्रेजेंट होता है, स्थित होता है। तो अब बात आता है कि ट्यूबरक्यूलम और डायाफ्राम सिल्ली क्या है। तो ट्यूबरक्यूलम और डायाफ्राम सिल्ली जो होता है एक इनर सेक्रेटरी ग्लैंड है, जो एक मटर के दाने जैसा उसका स्ट्रक्चर होता है, जिसका वजन 0.6 ग्राम का होता है। यह जो आपका मिडिल ब्रेन में हाइपोथैलेमस नामक ग्लैंड प्रेजेंट होता है, एक पार्ट प्रेजेंट होता है के अराउंड में ये प्रेजेंट रहता है, जिसे हम डायाफ्राम सिल्ली और ट्यूबरक्यूलम सिल्ली के नाम से जानते हैं। Then इसमें लास्ट पॉइंट देखिए कि fibre originations from nasal Havels of the retina and decussate at chiasma, मतलब जो इसका फाइबर है उसका ओरिजिनेशंस है वो आपका retina के नेजल हैवेल्स, नेजल साइड की तरफ से ओरिजिनेट होता है, जो डिसेक्ट करता है कैज्मा के पास आकर के। Then अब हम बात करेंगे ऑप्टिक ट्रैक के बारे में। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट देखिए कि it is cylindrical bundle of the nerve fibre. यह नर्व फाइबर्स का एक सिलेंड्रिकल बंडल होता है जो ऑप्टिक डिस्क होता है। Then second point देखिए कि runs outwards and backward from the posterolateral aspect of optic chiasma, मतलब यह ऑप्टिक कैज्मा के पोस्टेरोलैटरल पार्ट में बाहर और पीछे की ओर से चलता है।
देन अब हम बात करेंगे visual pathway का लेटरल जेनिकुलेट बॉडी के बारे में। ऑप्टिक ट्रैक में जब लाइट आता है उसके बाद वो चला जाता है लेटरल जेनिकुलेट बॉडी में। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट देखिए कि it is oval shape structure, मतलब यह जो लेटरल जेनिकुलेट बॉडी होता है वो एक ओवल शेप स्ट्रक्चर होता है। Then it is situated as posterior terminations of the optic tract. यह लेटरल जेनिकुलेट बॉडी जो है वो आपका सिचुएटेड होता है ऑप्टिक ट्रैक के पीछे वाला भाग से। एंड लास्ट पॉइंट देखिए कि each geniculate body consist of six layer of neurons, मतलब हर एक जेनिकुलेट बॉडी जो होता है वो बना होता है सिक्स लेयर ऑफ न्यूरॉन से। न्यूरॉन के छः गो लेयर से मिलकर के बना होता है हर एक लेटरल जेनिकुलेट बॉडी। और इसमें एक मैटर प्रेजेंट होता है जो grey matter alternating with white matter. यह जो मैटर होता है पहले ग्रे मैटर उसके बाद वाइट मैटर के अल्टरनेटिंग फॉर्म में होता है। देन अब हम बात करेंगे ऑप्टिक रेडिएशंस के बारे में। तो यह ऑप्टिक रेडिएशंस में फर्स्ट पॉइंट देखते हैं, it is third order neuron. यह ऑप्टिक रेडिएशंस का जो फर्स्ट पॉइंट है, मतलब यह ऑप्टिक रेडिएशन जो है वो थर्ड ऑर्डर का एक न्यूरॉन्स है, ठीक। एंड सेकेंड पॉइंट कि it is extended from the lateral geniculate body to visual cortex. और यह ऑप्टिक रेडिएशंस आपका फैला होता है लेटरल जेनिकुलेट बॉडी से लेकर के visual cortex तक। Then the last visual pathway का जो पार्ट होता है वो होता है visual cortex. तो इसमें फर्स्ट पॉइंट देखिए कि यह visual cortex का फर्स्ट पॉइंट क्या है, तो it is located medial aspect of occipital lobe above and below calcarine fissure. मतलब यह कैल्केरिन फिश्योर के ऊपर और नीचे ओसिपिटल लोब के मिडिल भाग में स्थित होता है, जिसके कारण हमें कोई भी चीज़ दिखाई देती है। अब यह visual cortex का एरिया कौन-कौन सा है वो देख लीजिए। तो इसमें तीन एरिया, एक प्राइमरी विजुअल एरिया जिसमें परसेप्शंस ऑफ विजुअल इम्पल्स। सबसे पहला जो प्राइमरी विजुअल एरिया है उसमें जो क्या होता है, लाइट जो बाहर से आता है उसका परसेप्शन होता है। उसके बाद है आपका सेकेंडरी विजुअल एरिया जिसमें आपका इंटरप्रिटेशंस ऑफ विजुअल इम्पल्स, जो लाइट आंख के अंदर retina के थ्रू प्रवेश किया है, एंट्री किया है, उसका इंटरप्रिटेशन होता है। उसके बाद लास्ट देखिए कि ओसिपिटल आई फील्ड, जो तीसरा एरिया होता है वो ओसिपिटल आई फील्ड होता है, जो बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है इमेज बनाने के लिए आंख में। यह जो एरिया होता है आपका ब्रेन में visual cortex के पास ओसिपिटल फील्ड, यह क्या करता है, कंसर्न करता है with movement of the eyeball, आंख के मूवमेंट के साथ उसको इमेज दिखाई दे।